आरएमएस टाइटैनिक दुनिया का सबसे बड़ा वाष्प आधारित यात्री जहाज था। वह साउथम्पटन, इंग्लैंड से अपनी प्रथम यात्रा पर 10 अप्रैल 1912 को रवाना हुआ। चार दिन की यात्रा के बाद 14 अप्रैल 1912 को वह एक हिमशिला से टकराकर डूब गया जिसमें 1517 लोगों की मृत्यु हुई, जो इतिहास की सबसे बड़ी शांतिकाल समुद्री आपदाओं में से एक है।
Nine.
ओलंपिक श्रेणी का यात्री liner Titanic White Star Line के हस्तगत में था और उसका निर्माण बेलफास्ट, आयरलैंड के हालैंड और वुल्फ शिपयार्ड में किया गया था। वह 2223 यात्रियों के साथ न्यूयॉर्क शहर के लिए रवाना हुआ था। यह तथ्य है कि जब जहाज डूबा उस वक्त जहाज पर उस समय के सभी नियमों का पालन करने के बावजूद केवल 1178 लोगों के लिए जीवन रक्षक नौका थी। पुरुषों के मृत्यु की असंगत संख्या का मुख्य कारण महिलाओं और बच्चों को पहले प्रधानता देना था। टाइटैनिक के डूबने का मुख्य कारण अत्यधिक गति से चलना था। टाइटैनिक के मालिक J Bruce J dot Bruce Ismay ने जहाज के कप्तान एडवर्ड स्मिथ को जहाज को अत्यधिक गति से चलाने के लिए कहा था। 12 अप्रैल 1912 को टाइटैनिक को छह बर्फ की चट्टानों की चेतावनियां मिली थी। कप्तान को लगा कि बर्फ की चट्टान iceberg आने पर जहाज मुड़ जाएगा, परंतु बदकिस्मती से जहाज बहुत बड़ा था और राडार छोटा था। बर्फ की चट्टान आने पर वह अधिक गति के कारण समय पर नहीं मुड़ पाया और चट्टान, एक अनुमान के मुताबिक यह चट्टान करीब दस हजार साल पहले ग्रीनलैंड से अलग हुई थी, से जा टकराया, जिससे जहाज के आगे के हिस्से में छेद हो गए और लगभग रात के ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर वो डूबने लगा। तकरीबन रात के दो बजकर बीस मिनट पर वो पूरा समुद्र में समा गया। जिस सागर में वह डूबा था उसके जल का तापमान दो था, जिसमें किसी साधारण इंसान को 20 मिनट से ज्यादा जिंदा रहना नामुमकिन था। इसके ऊपर एक फिल्म भी बनाई गई है। टाइटैनिक उस समय के सबसे अनुभवी इंजीनियरों के द्वारा डिजाइन किया गया था और इसके निर्माण में उस समय में उपलब्ध सबसे उन्नत तकनीकी का इस्तेमाल किया गया था। यह कई लोगों के लिए एक बड़ा आघात था कि व्यापक सुरक्षा और सुविधाओं के बावजूद टाइटैनिक डूब गया था। आवेश में आई हुई मीडिया की ओर से टाइटैनिक के प्रसिद्ध आरोपी, जहाज के डूबने का उपाख्यान, समुद्री कानूनों का भंग और जहाज के मलबे की खोज ने लोगों की टाइटैनिक में रुचि जगाने में काफी योगदान दिया। टाइटैनिक का निर्माण बेलफास्ट, आयरलैंड के हालैंड और वुल्फ शिपयार्ड में किया गया था और प्रतिद्वंदी क्यूनर्ड लाइन के ल्यूजिटेनिया और मॉरिटेनिया के साथ प्रतिस्पर्धा के रूप में डिजाइन किया गया था। इसके डिजाइनरों में लॉर्ड पीरी जो हारलैंड वुल्फ और व्हाइट स्टार के संचालक थे, नौसेना आर्किटेक्ट थॉमस एंड्रूज जो हारलैंड और वुल्फ के निर्माण प्रबंधक और डिजाइन विभाग के प्रमुख थे और अलेक्जेंडर कार्लाइल शिपयार्ड के प्रमुख रचयिता एवं जनरल मैनेजर शामिल थे।
अलेक्जेंडर कार्लाइल की जिम्मेदारियों में साजसजावट, उपकरण और सभी सामान्य व्यवस्था, जीवन रक्षक नौका को लटकाने के यंत्र की डिजाइन जैसे कार्यों का समावेश होता था। वह जहाज पर नौका लटकाने का यंत्र बनाने वाली company Welin David engineering co limited के शेयरधारक बन गए थे। आरएमएस टाइटैनिक का निर्माण 31 मार्च 1909 को अमेरिकन जेपी मॉर्गन और इंटरनेशनल मर्केंटाइल मरीन को की लागत से शुरू हुआ। टाइटैनिक की पतवार का 31 मई 1911 को जलावतरण किया गया और उसके अगले वर्ष की यात्रा की तैयारी की जाने लगी। टाइटैनिक की कुल लंबाई आठ सौ बयासी फीट और 9 इंच, दो सौ उनहत्तर दशमलव एक मीटर, ढलवें की चौड़ाई बानवे फीट, अट्ठाईस दशमलव शून्य मीटर, भार छियालीस हजार तीन सौ अट्ठाईस टन, जीआरटी और पानी के स्तर से डेक तक की ऊंचाई उनसठ फीट, 18 मीटर थी। जहाज दो पारस्परिक जुड़े हुए चार cylinder, triple expansion steam engines और एक कम दबाव पार्सन्स टर्बाइन, जो प्रोपेलर को घुमाते थे, से सुसज्जित था। टाइटैनिक में 29 बॉयलर थे जो एक सौ उनसठ कोयला संचालित वो जहाज जिसने कभी न डूबने का किया था दावा। Royal mail ship RMS Titanic, royal mail ship RMS Titanic, इस जहाज को कभी भी भूला नहीं जा सकता है, क्योंकि यह अपने समय में सबसे बड़ा समुद्री जहाज हुआ करता था। समुद्र की गोद में समा रहा था टाइटैनिक। एक तरफ जहाज समुद्र की गोद में धीरे धीरे समा रहा था, तो वहीं सभी यात्रियों के अंदर डर का माहौल पैदा हो गया। मौत सामने थी, लेकिन कुछ लोगों ने समझदारी दिखाई और जहाज से लोगों को बचाने का काम शुरू किया। महिलाओं और बच्चों को पहली प्राथमिकता दी गई और जहाज में मौजूद लाइफबोट से सभी को उतारा जाने लगा। केवल दो घंटे बचे थे जहाज को डूबने में और हर एक सेकंड लोगों के लिए कीमती होता जा रहा था। जहाज पर सवार थे तीन हजार से भी अधिक लोग। जहाज पर लगभग तीन हजार से अधिक लोग सवार थे, जिनमें से दो हजार से अधिक यात्री थे और बाकी क्रू मेंबर्स। इनमें से लगभग एक हजार पाँच सौ लोगों की मौत हो गई थी। सबकी जान बच सकती थी, लेकिन जहाज पर केवल बीस ही लाइफ बोट थे। इस दुर्घटना के बाद समुद्र पर लगभग 300 से अधिक लोगों की लाशें तैर रही थी। बाकी लाशें कहाँ गई कुछ भी नहीं पता चला। iceberg की दी गई थी छह बार चेतावनी। 14 अप्रैल की रात करीब ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर जहाज के प्रहरियों ने एक iceberg को देखा था। प्रहरियों के चेतावनी देने के बावजूद जहाज पूरे रफ्तार से आगे बढ़ रहा था। यह हादसा रुक सकता था अगर इस जहाज को सही समय पर रोक दिया जाता तो। बता दें कि iceberg से जहाज के टकराने से पहले जहाज को छह बार चेतावनियां मिली थीं। समुद्र में आगे की हालत को देखने के लिए इस्तेमाल किया जाना वाला बाइनोक्यूलर्स बंद करके रख दिया जाता था। इसके कारण समुद्र में आगे के हालत नहीं पता चल पाया और दुर्घटना हो गई। लाइफबोट की संख्या महज बीस थी, अगर इसकी संख्या ज़्यादा होती तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बचाया जा सकता था। जो यात्री लाइफ जैकेट्स पहनकर पानी में उतरे थे, उनमें से ज़्यादातर की ठंड की वजह से मौत हो गई। बड़े आपदा से निपटने के लिए टाइटैनिक बिल्कुल भी तैयार नहीं था।